नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। अक्सर सड़कों पर चलने के दौरान दो पहिया वाहन चालकों को कई नियमों का पालन करना पड़ता है, जिसमें helmet लगाना और दो लोग बैठे हो तो double helmet लगाना जैसे नियम आमतौर पर लोगों के लिए लागू किए गए हैं। हालांकि नियमों का पालन तो युवा वर्ग और बुजुर्ग तो करते ही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं बच्चे इन नियमों का हिस्सा नहीं बन पाते। यही कारण है कि अब सरकार ने बच्चों पर खास ध्यान देने का मन बनाया है। इसी को लेकर हाल ही में केंद्र सरकार ने संशोधित केंद्रीय मोटर यान नियम 1989 राजपत्र में अधिसूचित किया है, जिसमें संबंधित प्रावधान शामिल किए गए हैं, जिसके तहत ही अब 9 महीने से लेकर 4 साल तक के बच्चों को अब बाइक पर चढ़ते समय क्रैश helmet और सेफ्टी हार्नेस लगाना होगा। हार्नेस बाइक चलाने वाले व्यक्ति के साथ भी जुड़ा होगा, जिससे बच्चे के फिसलकर बाइक से गिरने की आशंका नहीं रहेगी। साथ ही 4 साल से कम उम्र के बच्चों को लेकर चलने वाले बाइक की अधिकतम गति 40 किलोमीटर प्रति घंटे होगी। राज्य सरकार के द्वारा इसे राज्य में लागू किए जाने की अधिसूचना जारी होने के बाद पटना में भी बाइक के पीछे बैठे बच्चे जो 4 साल से कम के हैं, उनके लिए ये प्रावधान लागू हो जाएगा। अब सवाल ये है कि आखिर सेफ्टी हार्नेस है क्या? तो हम आपको बता दें कि सेफ्टी हार्नेस बच्चों के द्वारा पहना जाने वाला एक वेस्ट है जो समायोजित करने योग्य होता है। इसमें वेस्ट से एक पट्टियों की एक जोड़ी और चालक द्वारा पहना जाने वाला शोल्डर लूप्स होता है। इससे बच्चों का ऊपरी धड़ चालक से सुरक्षित रूप से जुड़ा होता है। हालांकि इसको पहनने से पहले अभिभावकों को कुछ बातों का ध्यान भी रखना होगा, जिसके तहत हल्का, वाटरप्रूफ और टिकाऊ होना जरूरी है। भारी नायलॉन या फिर उच्च घनत्व फोम वाली मल्टी फिलामेंट सामग्री से बना, साथ ही 30 किलो तक भार वहन क्षमता के लिए डिजाइन होना चाहिए। वहीं बच्चों को पहनाए जाने वाले क्रैश helmet की बात करें तो केंद्र सरकार की तरफ से जारी किए गए नियम के अनुसार जब तक भारतीय मानक ब्यूरो के दिशा निर्देश तय नहीं होते, यूरोपियन BSN 1080, BSN 1078 या ASTM 1447 गुणवत्ता मानक का अनुपालन जरूरी होगा। गुणवत्तापूर्ण साइकिल helmet का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बिहार समेत देश भर में दो पहिया वाहन चालकों के दुर्घटनाग्रस्त होने की जानकारी निकल करके सामने आती रही है, जिसमें कई बच्चे भी कई बार जान गंवा चुके हैं। यही कारण है कि बच्चों की सुरक्षा को भी अब सरकार प्राथमिकता में रख रही है। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।